बुद मॉर्निंग इस्टिएंट हावर यू आपकी आपकी जाइप में तो बहुत सारे बेस्टिएंगे तप्पे अच्छा मित्र अच्छा मित्र आपकी क्या है आपकी पढ़ाई है इसलिए अगर आप उसे दोस्ती कर लेते हैं तो वह आपका लाइप आपके साथ रहेगी तो इसलिए हमें पढ़ाई को अपनी अच्छा को ही अपना प्रेंट बनाना चब्या है समझने बाताई यह यह क्या है एदुकेशन इसलिए इसलिए बेस्टिएंट इसलिए अच्छी निक्रिश्ट है आज ने निव चेप्टर के बारे में बिस्कस करेंगे ओके आजवा मारा निव चेप्टर है चेप्टर फोर आदर इस इन माई वर्ड मैंने चेप्टर थर्ड तक आपको एक्प्लेम किया था और समझाया था तो आज हम चेप्टर थर्ड भी दिवीजन करते हैं ओके में भार्ल झार माई बॉडी और इस चेप्टर की बारे में पार्ट्स ऑ बॉडी और पार्टी और आपको त्लस की आपकों हमारी बोड़ी में बहुत सारी संपार्ट हुते हो और वह सारी पार्ट होते हैं वह बहुत ही इंपोर्टेंट हैं आद एक ही होते हैं आपको सेंस और तो यह क्या है मारी इंद्रिया शक्ति हैं जो हमको बताती है कि आई से हम क्या कर सकते हैं क्या कि लेते हैं यह सन्गा करते हैं इसकिन अपनी तरचाइब करते हैं थो स्क्राइब टोगन और यह आपको अधिया था कि अल्या और दूसरे लोग भी हमारी क्या है दुनिया है तो आज का इस चैप्टर में हम बात करेंगे अपनी फैमली के बारे में उनके साथ कैसे काम करना चाहिए उनके साथ कैसे रहना चाहिए और हमारे में कौन-कौन लोग है तो आज का हमारा टॉपिक है आबर फैमली मेंबर्स वरकिंग टुगेदर डिफरेंट टाइप्स ओफ में बहुत सारे मेंबर्स हैं डिफ्रेंट टाइप्स ऑफ फैमिली में कितने कितने टाइप्स होते हैं एक तो स्मॉल फैमिली होती है और एक लाज फैमिली होती है तो स्मॉल फैमिली एंट लाज लाज एंट बिफैमिली मतलब बड़ा परिवार ओके बड़े परवार में कितने लोग रहते हैं और फैमिली के साथ कैसे शाथ काम करना चाहिए अधर प्यूपल आधर विया आधवारुनॉर्व है क्या है हमारी सैमले में अगर आपके आपके आस पास रहते हैं लिवर्ण हो गया उनसे आपके चैप्टर में बाल भी चैप्टर है तो हम किसके साथ रहते हैं मदर पापा भाई एंड सिस्टर के साथ रहते हैं तो इसको क्या बोलते हैं फैमिली में सोता है परिवार है और भी सेमली मेंबर कौन कौन से हैं अवर मदर एंड फाढ़र our हमारे पापा हमारे क्या हैँ ऐस हैं अबर ब्रदर एंड सिस्टर अर ब्रह्री tooth brother and sister मतलब जो आप भाई बैन हो तो हम बोलते हैं न कि-म आयवर टू ब्रहतर ना बोलते हैं कि वन या टाल या वन षिस्टर तो हम प्या बोलेंगे अगर आपको अपने भाई बैन को बताना है कि brother and sister अब को लोगे two siblings four siblings, brother and sister को. our grandfather is our father, father of our mother as father grandfather कौन होते हैं, हमारे पापा के भी पापा, मतलब हमारे दादा जी grandfather को हम क्या बोलते हैं, दादा जी तो हमारे वो क्या हैं, पापा के पापा है and our grandmother हमारे पापा की मम्मी उनको हम क्या बोलते हैं, grandmother mouth ऑर हम अपनी मम्मी की मम्मी को भी क्या दो बहन गे ग्रैंडमदर या ग्रैंड फादर मतलब मेंस नाना या नानी थो हमारे ग्रैंड्पादर ग्रैंड मदर वोतै हैं घ्रैंड फादर ओग्रैंड मद दादी ї दादा दादी या नाना और नानी ये ग्रेंड फादर और ग्रेंड मदर हम इन लोगों कहते हैं तो ये हमारे क्या है ग्रेंड पैरेंट्स हैं क्योंकि ये हमारे पापा के भी पापा है और ये हमारे पापा के मम्मी तो हम क्या बोलेंगे इनको हमारे ग्रेंड पैरेंट्स है हैं okay so look at यह रखेम लीडी यह किसका फैमली ट्री है यह का इट शॉइज़ आ मेंबर और फैमली चल्य हम देखते हैं कि यह की ऐससे में में कितने में और यह लूग्ट दिस ट्री grandfather, grandmother, grandmother और grandfather मतलब एक दादा दादी हो गए एक नाना नानी हो गए फिर father mother yes and shreya yes sister तो आपको भी ऐसा picture अपने copy में draw करना होगा और photo paste करेंगे ठीक है फोटो नहीं होगी तो अब क्या करेंगे नेम राइट करेंगे और क्या उनसे relation है और grandfather है तो grandfather की अगर photo नहीं paste है कर सकते हैं फोटो नहीं है तो आप नेम के साथ उनका relation I mean उनसे क्या संबंध है वो क्या लगते है वो ट्री बनाएंगे और इसको अपनी copy में draw करेंगे ओके तो our mother and father जो हमारे माता पिता होते हैं हमारे parents होते हैं and grandfather और grandmother कौन होते हैं grandfather और grandmother कौन होते हैं हमारे grandparents grandfather और grandmother हमारे मम्मी के पापा मम्मी और हमारे पापा के पापा मम्मी उनको हम grandfather और grandmother बोलते हैं परिवार के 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 पर families are small some family are small and then will some are large कुछ family क्या होती है small मतलब कुछ family चोटी होती और कुछ family बड़ी होती है in a small family parents and children live together small family में कौन रहता है parent I mean mommy papa mother and father and children तो यह क्या है small family मतलब nuclear family यह चोटी फैमली चोटी फैमली में four member रहते हैं तो हम इसको small family भी बोल सकते हैं और nuclear family भी बोल सकते हैं nuclear family और small family क्या है एक साथ रहती है उसमें कौन कौन आता है parents मतलब ममी पापा और children बच्चे brother and sister तो यह क्या हमारी small और small family भी हम कह सकते हैं फिर है in a large family और a joint family parents, children and grand parents stay together joint family joint means joint family means जो सब एक साथ रहते हैं सब एक साथ जुट बना के रहते हैं उस joint family में कौन कौन रहता है parents मतलब ममी पापा, children बच्चे and grandparents मतलब दादा दादी stay together जो एक साथ रहते हैं जो एक साथ रहते हैं उसको हम बोलते हैं joint family उसको हम क्या बोलते हैं joint family joint family को हम large family भी बोल सकते हैं last family में कौन कौन रहता है parents, children and grandparents stay together last family में कौन कौन रहता है parents, children, grandparents and stay together मतलब दादा दादी, ममी पापा, बच्चे तो यह क्या है एक हमारा बड़ा परिवार है और छोटा small family में four member रहते हैं और big family में uncle, auntie, दादा दादी, ममी पापा, भाई बेहन, भुआ यह सब क्या है एक बड़ी family, एक joint family है जो एक साथ रहती है एक खटे रहती है है ना उसको हम क्या बोलते हैं joint family some families also have pets, pets are animal some family कुछ family के पार pets मतलब पालतु जानवर भी होते हैं तो उनको भी हम अपनी family समझते हैं क्यों हमारे साथ रहते हैं pets are animal pets क्या है animal है like such as a dog, cats, birds, etc तो पालतु जानवर में क्या आता है dog, kutta, billy, चिडिया, आदी who live in our homes वो हमारे साथ ही रहते हैं we love and care for our pets तो हम क्या करते हैं उनसे प्यार करते हैं उनकी देखभाल करते हैं अगर आप किसी को भी pets को किसी animals को लेकर आते हैं तो उसको क्या है उसको hurt नहीं करना है I mean उसको harm नहीं पहुचाना है उसका ध्यान रतना उसकी care करनी जैसे आप अपने family member जैसे आप अपने परिवार की देखभाल करते हैं वैसे हमें अपने pets की हमें अपने animals की भी care करनी चाहिए क्योंकि वह हमारे साथ रहते हैं और हमारे देखभाल करते हैं ओके फिर है working together different members of our family working together together meant work means होता है साथ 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 prac different members of family so different तरह तरह के members होते हैं तोह यो ठार तरह के वर्क करते हैं कोई यह ना फोन भीडिव कोई फिरता है किसी को पाइन्टिंग करना अच्छा लगता है तो वह अलग अलग तरह-तरह की काम करते हैं तो आवर पेरेंस टेक केर ऑफ आस जो पैरेंस होते हैं मतलब हमारे माता-पाद माता-पिता वह सबकी केर करते देख भाल करते हैं इसको जिसके कुछ भी इसलिए वे प्रक्रद करें हैं जरूरतों को पूरी करते रिख आहसे ऍगा यह कुछ वो चाहिए मुझको ये खाना है मुझको यहां घूमना तो वो क्या आपकी जरूरतों को पूरा करते हैं तो हमें भी उनकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए उनकी देखभार करनी चाहिए ओके आवर ग्रेंड पैरेंट्स लुक आफ्टर एज when our parents are not around we also do small tasks at home जो हमारे grandparents होते हैं हमारे दादा दादी होते हैं वो पूरी whole family आई मिन पूरे परिवार को देखते हैं क्योंकि वो घर के बड़े होते हैं और जब आपके parents आई मिन जब मम्मी बाबा से ले जाते हैं तब भी वो आपके साथ रहते हैं आपके छोटे मुटे काम में आपका साथ देते हैं आपके साथ खेलते हैं स्टोरी सुनाते हैं तो वो क्या है जो हमारे grand parents हैं वो पूरी family को साथ रखते हैं वो जैसे train होती है है ना train होती है अगर इंजन ही नहीं रहेगा तो क्या train चलेगी ना तो वो क्या है समझ लीजे जो आपकी family है family का जो main part है main engine I mean example पे आपकी body ना body body है body अगर head ही नहीं रहेगा तो क्या body रहेगी तो वो क्या हमारी family हमारी family है head है okay तो हमें उनको बहुत ही care करनी चाहिए okay family members also have different hobbies family members की तरह तरह की hobbies होती जैसे मैंने बताया hobbies means photo shock है ना उनकी तरह तरह का shock होता है some may enjoy reading कुछ लोग reading करना पसंद है और watching television किसी को टीवी देखना पसंद है other enjoy gardening या cooking कुछ लोग enjoy करते है खाना बनाने में कुछ लोग बगीचो में enjoy करते है तो क्या है सब लोग जब कुछ भी घर पे festival पड़ता है या कुछ भी function होता है तो सब क्या है सब एक साथ work करते है करते है कि ने करते है आप स्कूल में देख लीजे जब कुछ भी रहता है कुछ भी festival रहता है तो क्या सारे टीचर सर बच्चे सब एक साथ enjoy करते है तो हमारे स्कूल भी एक family की तरह है और हमें उसकी देख भाल करनी चाहिए और अपनी पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए समझ में बात आई other people around us अनलोग भी क्या है हमारे आसपास है चारो तरफ है तो देखिए are there other houses near your house who lives in those house ओके जो हमारे आसपास रहते हैं उनको क्या बोलते हैं neighbors people who live near us are our neighbors जो people जो लोग हमारे आसपास रहते हैं हम उनको neighbors हमारे पडोसी बोलते हैं good neighbors अच्छे पडोसी help us when we are need जब अच्छे पडोसी कम मदद करते हैं जब आपको जरूरत होती है है ना जब आपको किसी भी चीज की जरूरत होती है तो वो हमारी help करते हैं we should respect them and help them हमें उनकी respect करनी चाहिए हमें उनका आदर करना चाहिए और उनकी help करनी चाहिए अगर वो आपकी जरूरतों को time आपके work के time आपके time देते हैं आपकी जरूरतों को पूरा करते हैं तो हमें भी उनकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए अगर आप कोई भी दूसरा person अगर आपको प्यार से बात कर रहा है only one parent the mother or the father look after the children and brings them जो only one parent family जैसे मान लीजे only one parent family is only one parent the mother or the father जो माता पिता होते हैं वो क्या करते हैं अपने बच्चों की देख धाल करते हैं तो वो क्या है हमारे parents हैं आई बात समझ में फिर देखिए in school other children are our friends इस्कूल में जो और भी बच्चे आपके दोस्त हैं children who live in our neighborhood are also friends जो आप क्या आस पास रहते हैं रहते ने उनके साथ आप क्या कर सकते हैं आते हैं वो आपके क्या हैं पडोसी हैं तो आप उनके साथ आते हो ना स्कूल में आते तो वो क्या आपके friend है we play many games at home with our friend and family वो क्या करते हैं आपके साथ बहुत सारी games खेलते हैं आपके घर पे with our friend or family आपके दोस्तों के साथ और आपके परिवार के साथ सच एज लूडो हम कौन-कौन सा गेम खेल सकते हैं लूडो कैरम चेस इस आर कार्ट इंडोर गेम तो यह इस जो इंडोर जो हम घर के अंदर खेलते हैं लूडो हो गया चैस हो गया हाइड और सीक हो गया हैना तो कैरम हो गया हैना तो यह क्या है हमारा इंडोर गेम जो हम घर के अंदर खेलते हैं वी प्ले games like cricket बैड्मिनटन tennis and football outside with our friend जैसे हम अब बाहर खेल सकते हैं उसको हम बोलते हैं आउटडोर जो हम घर के बाहर खेलते हैं, घर के अंदर तो नहीं खेल सकते हैं, क्रिकेड, मैन्विंटर, टैनिस, फुटवाल तो ये क्या है, आउटसाइड, आउटडोर गेम्स है, जो हम घर के बाहर खेलते हैं, क्या हम क्रिकेड, टैनिस, पुटबॉल घर के अंदर खेलेंगे, रूम में नहीं खेल सकते हैं, हम घर के अंदर इंडोर गेम्स खेल सकते हैं, समझ में बात आई, ओके, सिर्फ वैलू एंड इसकील में देखे, हमें अपने नेबर के साथ अच्छे से पेश आना चाहिए, अच्छे से उनकी क्या करना चाहिए, वो हमाई जरूरतों को पूरा करते हैं, है ना, जब आपके मम्मी पापा नहीं रहते हैं, तो आपको देखते हैं, हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, समझ में बात आ रही है, फिर देखे, रिमेंबर में, वी लिव वित अवर मदर, फादर, ब्रदर एंड शिस्टर तुगेदर एस फैमली, फैमली क्या है, परिवार में क्या है, हम किसके साथ रहते हैं, मम्मी, पापा, भाई, बह हैं, टुगेदर, मतलब साथ रहते हैं, तो वो क्या है, हमारी फैमली, हमारा परिवार है, पैरेंट और चिंडर लिव टुगेदर इन इस्मॉल फैमली, पैरेंट और चिल्रेंट बच्चे और माता पिता एक साथ रहते हैं, तो वो क्या है, स्मॉल फैमली है, छोटा है और नेबर्स होते हैं वह हमारे आसपास ही रहते हैं जो हमारे स्कूल के और बहुत सारी आपके पढोस में ही रहते हैं समझ में बात आई फिर आपको देखिए क्या और है fill in the blanks है हम आपको समझा जेते हैं we live with our parents as a we live with our parents as a आप family के साथ रहते हो कि siblings के साथ रहते हो है ना parents as a siblings क्या है siblings मतलब अपने भाई बेनों के साथ रहते हो फिर है our mother and father are our हमारे जो मम्मी पापा हमारे grandparents है कि parents है क्या है हमारे parents है our brother and sister are our हमारे parents है कि siblings है क्या है हमारे siblings है ओके our live near us हमारे parents आस पास रहते हैं कि हमारे neighbors क्या रहते हैं neighbors हो हम यहां पर neighbors फिल करेंगे we like to play with our हम किस के साथ खेलना परसंद करेंगे friend के साथ कि neighbors के साथ friend in a school किस के साथ खेलना परसंद करेंगे friend के साथ दोस्तों के साथ फिर देखिए मैज़ा columns है mother, grandfather, parents and grandmother तो mother क्या कर रही है आपको क्या है पढ़ा रहे है grandfather newspaper grandmother आपको story और parents cooking कर रहे है तो आपको यह बुक में ही फिल करना है फिर है answer the following question what is a small family बताए parents and children are a small family ओके what is a large family parents, children, grandparents are a large family are a joint family who are a grand parents who are a grand parents तो देखिए इसका answer यहाँ पे दिया गया है मैं आपको बता देती हूँ our grandfather and our grandmother हमारे जो दादा दाती वो हमारे क्या है grandparents है तो बच्चो आपको यह chapter समझ में आया है कोई भी confusion हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपको दुबारा बताऊंगी और आपका code है 50 आप वीडियो देखने के बाद comment करिएगा और जो भी मैंने समझाया है इस picture को भी आपको ड्रॉ करना है exercise करनी है कल आप अपना work complete करेंगे और क्या है अच्छी handwriting में ओके so take care